हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू बाई चैनल होम साइंस फ्रेंड्स आद में आपके लिए एक कलर का बहुत ही प्यारा सा पैटर लेकर के आई हूँ इस पैटर को आप जेंट स्वेटर में बना सकती हैं लेडिस के स्वेटर को टी कार्डी इन बच्चों की कैप किसी डिजायना चार सलाई में ही बनकर के कम्प्लीट हो जाता है और इस पैटर को बराने के लिए में चाहिए टू की मल्टिपल प्लस बन फंदे दो के गुड़े दो फंदे लेने होगे और उसमें हम एक फंदा और जोड़ देंगे और नमबर में फंदे चाहिए तो दीखिए हमने यहां पर लिए हैं 15 फंदे और देखिए हमारी जो पहली दो सलाईया होगी वह हमारी फाउंडेशन सलाई होगी एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा पहली सलाई यह देखिए फाउंडेशन सलाई है इसको रिपीट नहीं करना है देखिए सीधी सलाई यह देखिए बनाने के बाद में एक उल्टा एक फंदा सीधा और उल्टी तरफ से जो फाउंडेशन सलाई इसको हम उल्टा बुन लेंगे इन दोनों सलाईयों को आपको रिपीट नहीं करना है अब देखिए हमारे पैटर्न की पहली सलाईय बनना सुरू हो जाती है साइड वालन देखिए फंदा में यहां पर बिना बुने उतार लेंगे और देखिए जिस पर हमने यह उल्टा फंदा बुना है तो उस पर देखिए यहां पर देखिए इस फंदे को छोल करके यहां पर सलाई को डालेंगे और यहां से इस तरह से एक लूप बनाएंगे और देखिए उसके बाद में यहां पर डालेंगे यहां से भी हम इस तरह से एक लूप बनाएंगे धागा आगे लेकर के आएंगे और इस फंदे को हम उल्टा बुनेंगे धागा पीछे देखिए इस उपर से उतारेंगे और इसके बाद में इस फंदे को इसके उपर से उतार देंगे धागा आगे ले करके आएंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे यह वाला जो फंदा है यहां पर डालेंगे सलाई को एक फंदा बनाया और एक और यहां से बना लिया धागा आगे ले करके आ और फंदा उल्टा बुना इसको इसके उपर से उतारा और इस वाले को फंदे को भी इसके उपर से उतार दिया फिर फंदा उल्टा बुनेंगे दागा पीछे देखे यहां पर सलाई को डाला एक लूप बनाया यहां से भी एक फंदा बनाया यह फंदा उल्टा बुना और इ कि ऑला जो फंदा इसको भी इसके ऊपर से उतार दिया दागा आगे लेकर आएंगे फंदा उल्टा बुनेंगे दागा पीछे इस वंचेपर मैं डीजाइन है यहां पर एक फंदा बनाया फिर फंदा हम यहां से बनाएंगे और इस फंदे को हम उल्टा बुनेंगे पीछे ले जाएंगे और इसको इसके ऊपर से उतारा और उसके बाद में इसको भी उतार देंगे तो पहली सलाई है हमें इसी तरह से कम्प्लीट कर लेनी है यह उल्टे फंदे दिख रहा है इन पर हमें इस तरह से टिजंग बना लेना है कि धागा पीछे कि इस फंदे को उतारा और इसको भी उपर से उतार दिया कि अब देखिए यहां पर यह दो फंदे रहे गए हैं इस फंदे पर यह मैं डिजाइन बनाना है कि अब पीछे ले जाएंगे पहले इसको उतारेंगे इसको देखिए हमारे पैटन की पहली सलाई जो है यहां पर कंप्लीट हो जाती है अब इसके बाद में बाते हैं दूसरी सलाई पर जो कि उल्टी तरप से है यहां पर हमें सारे फंदों को उल्टा बुलने ना है अब देखिए फ्रेंट्स हम आते हैं अपने पैटर्न की जो तीसरी सलाई है तो साड़ वाला फंदा यहाँ पर यह बिना बुने उतारेंगे और इस फंदे को हम उल्टा बुनेंगे अब देखिए इस फंदे पर में डिजाइन बुननी है देखिए यहाँ पर डालेंगे सलाई को यह हमारे पैटर्न की तीसरी सलाई इस फंदे को उतार और इसके बाद में इसको भी इसके उतार देंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे द्गा पीशे ले जाएंगे अब दिखें यहाँ पर डालेंगे सलाई को और इसकी बाद में यहाँ पर नागा आके और यह फंदा उल्टा बुना तीसरी सलाई भी हमारी कम्प्लेट देखिए हो जाती है इसी तरह से तीसरी सलाई कम्प्लेट हो गई है अब देखिए चोथी सलाई पर आते हैं चोथी सलाई पर सारे फंदों को हम उल्टा बुल लेंगे तो फ्रेंट्स देखिए इनी चार सलाईयों को आपको रिपीट करती हुए जाए जाना है और देखिए आपका जो डिजाइन है बनने के बाद में अधिक फंदों पर कुछ इस तरह से बन करके आएगा कि बहुत ही सुन्दर दिखता है बनने के बाद में तो फ्रेंट्स देखिए मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भी ना वूलें मेल देखिए अगली वीडियो में